देखो एफ ए टी एफ ये एक ऑर्गेनाइजेशन है, इसका नाम है फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स। क्या काम है इसका? इसका काम है मनी लॉन्ड्रिंग को रोकना। इसके अलावा कि भाई आतंकवादी संगठन जो हैं उन्हें जो फंडिंग की जाती है गलत तरीके से, उस फंडिंग पर निगरानी करना, ये काम है किसका? एफ ए टी एफ का। अब ये एफ ए टी एफ क्या करती है? इसका मुख्यालय है पेरिस में, फ्रांस में। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे ये काम करती है। तो ये एफ ए टी एफ दो लिस्ट जारी करती है, एक होती है ग्रे लिस्ट और एक होती है ब्लैक लिस्ट। ग्रे लिस्ट में एफ ए टी एफ के द्वारा उन कंट्रीज़ को रखा जाता है जो कि शक के दायरे में होते हैं, यानी कि एफ ए टी एफ को जिन देशों के संबंध में लगता है कि भाई इन देशों में जो है मनी लॉन्ड्रिंग हो रही है या फिर जो विभिन्न आतंकवादी संगठन है उन्हें पैसा दिया जा रहा है, कहीं से सप्लाई किया जा रहा है, पैसा फंडिंग की जा रही है उन्हें, तो उन्हें क्या करती है F A T F grey list में डाल देती है। और अगर एफ ए टी एफ को लगता है कि भाई क्या कहते हैं कि पहले तो एफ ए टी एफ क्या करती है, ग्रे लिस्ट में डालती है किसी कंट्री को, चेतावनी देती है कि भाई आपका देश जो है निगरानी के दायरे में है, आप जो है ये ये काम करो, है ना, कुछ एक्शन लो आप, अन्यथा क्या करती है, अगर वह देश जो सुनता नहीं है एफ ए टी एफ की तो फिर उसे ब्लैक लिस्ट में डाल दिया जाता है। ब्लैक लिस्ट में एफ ए टी एफ के द्वारा किसी देश को डाल देने का मतलब है कि उस पर कई सारे प्रतिबंध अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे लगा दिए जाते हैं। तो अब हम इस एडिटोरियल में ये बात करने वाले हैं कि भाई ये जो एफ ए टी एफ है ना, इसकी ग्रे लिस्ट में था कौन? पाकिस्तान, है ना। ग्रे लिस्ट का मतलब है यहाँ पे शक के दायरे में होना, निगरानी के दायरे में होना। तो एफ ए टी एफ ने पाकिस्तान को जो है ग्रे लिस्ट में डाला हुआ था और इसे एक टाइम लिमिट दी हुई थी कि भाई इतने टाइम तक जो है इन एक्शंस को आप लो, है ना, कुछ एक्शंस बताए थे कि भाई ये ये काम आप जो है पाकिस्तान में करो तब जो है हम आपको ग्रे लिस्ट से हटा सकते हैं। देखो ग्रे लिस्ट में होने का मतलब होता है कि भाई अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे जो है ना, इससे क्या है आपकी छवि खराब होती है, यानी कि जैसे अगर किसी देश को लोन वगैरह लेना है ना तो इन चीज़ों में उन्हें दिक्कत आती है, और खासकर अगर ब्लैक लिस्ट में चला जाए ना तब तो बिल्कुल उसकी छवि बहुत ही ज़्यादा खराब हो जाती है ना। तो एफ ए टी एफ ने जो है पाकिस्तान को एक टाइम लिमिट दी थी और कहा था कि भाई अगर आप इन एक्शंस को लेते हो अपनी कंट्रीज़ में तो हम आपको जो है ग्रे लिस्ट से निकाल देंगे। लेकिन पाकिस्तान ने काफ़ी मतलब कुछ दिए थे, उन्हें पॉइंट्स दिए थे, काफ़ी सारे पॉइंट्स, पाकिस्तान ने काफ़ी पॉइंट्स जो है पूरे भी किए, लेकिन फिर भी सारे की सारे पॉइंट्स जो कि एफ ए टी एफ के द्वारा पाकिस्तान को बताए गए थे वे सारे पॉइंट्स जो है पाकिस्तान ने पूरे नहीं किए, इसलिए पाकिस्तान को अभी भी ग्रे लिस्ट में बरकरार रखा गया है। इसी संबंध में टाइटल दिया गया है द शेड ऑफ ग्रे, है ना। तो ये पाकिस्तान के लिए कहा गया है कि भाई जो पाकिस्तान का कलर है ना, शेड का मतलब है कलर या छाया, है ना, द शेड ऑफ ग्रे, कि भाई अभी भी जो है पाकिस्तान ग्रे लिस्ट में बना हुआ है।
पाकिस्तान हैज लिटिल ऑप्शन। देखो लिटिल, इस लिटिल का मतलब होता है न के बराबर, यानी कि नेगेटिव मीनिंग जब हमें देना हो ना तब हम लिटिल लगाते हैं, और पॉजिटिव मीनिंग देना हो तो अ लिटिल लगाते हैं। पाकिस्तान हैज लिटिल ऑप्शन, इसका मतलब हुआ कि पाकिस्तान के पास ऑप्शन ही नहीं है सिवाय, यहाँ पे बट लगा हुआ है ना, बस सिवाय, सिर्फ एक ऑप्शन है पाकिस्तान के पास, क्या है वो? To complete its F A T F mandated. Mandated का यहाँ पे मतलब है निर्धारित, है ना, कि भाई to complete its F A T F mandated task, task का मतलब है काम, कि भाई एफ ए टी एफ ने जो भी काम, जो भी एक्शंस पाकिस्तान के लिए निर्धारित किए हैं उन एक्शंस को पाकिस्तान के द्वारा कंप्लीट किया जाए, है ना, इन द नेक्स्ट फोर मंथ, आगे आने वाले चार महीनों में। कि भाई एफ ए टी एफ ने पाकिस्तान को कहा है कि अगर आप चाहते हो हम आपको ग्रे लिस्ट से बाहर कर दें तो ये कुछ पॉइंट्स हैं, इन पॉइंट्स पे आप काम करो तो जो है हम आपको बाहर कर सकते हैं। एडिटोरियल कह रहा है कि भाई पाकिस्तान के साथ, पाकिस्तान के पास सिर्फ यही एक ऑप्शन है कि पाकिस्तान आगे आने वाले चार महीनों में एफ ए टी एफ के द्वारा बताए गए दिशा निर्देशों का पालन करे। आगे देखते हैं। The decision by the Paris based watch dog. देखो वॉच डॉग है ना, कि एक तो वॉच डॉग अपन जानते ही हैं कि भाई जो एक कुत्ता होता है ना आपका रखवाली करने वाला, यहाँ वॉच डॉग का मतलब है प्रहरी, जो आपका रक्षक है, है ना, जो एक तरीके से निगरानी करता है। तो the decision by the Paris based का मतलब है कि ये जो ऑर्गेनाइजेशन है ना F A T F, the financial action task force है ना, ये जो ऑर्गेनाइजेशन है इसका मुख्यालय है पेरिस में। तो इसलिए कहा है कि जो पेरिस मुख्यालय में जो एक तरीके से अंतर्राष्ट्रीय वॉच डॉग है उसने डिसीजन लिया है। क्या डिसीजन लिया है और कब लिया गया है डिसीजन? लास्ट वीक, पिछले सप्ताह। To remain Pakistan on its grey list. To retain, retain का मतलब होता है बरकरार रखना, कि भाई एफ ए टी एफ ने पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में बरकरार रखने का जो डिसीजन लिया है, है ना, हैज क्लियरली डिसअपॉइंटेड। तो इस डिसीजन ने, ये हैज आया है डिसीजन के लिए, तो इस डिसीजन ने जो है स्पष्ट रूप से निराश किया है किसे? द इमरान खान गवर्नमेंट, यानी कि पाकिस्तान की सरकार को एफ ए टी एफ के इस डिसीजन ने निश्चित रूप से जो है निराश किया है। हिज कैबिनेट हैड प्रोजेक्टेड, देखो प्रोजेक्ट का मतलब होता है आकलित करना, कि भाई ये जो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान हैं उनका जो मंत्रिमंडल है, हिज कैबिनेट हैड प्रोजेक्टेड, उन्होंने ऐसी उम्मीद की थी, है ना, उन्होंने ऐसा आकलन किया था, हैड प्रोजेक्टेड कॉन्फिडेंस, है ना, उनको ऐसा विश्वास था that the country would be taken off, है ना, टेक ऑफ का मतलब है हटा लेना, है ना, कि भाई एफ ए टी एफ ने ये जो पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में रख रखा है ना, तो पाकिस्तान का जो मंत्रिमंडल है उन्होंने ऐसी उम्मी-, उन्हों-, उनको ऐसा विश्वास था, है ना, ऐसा आकलन उन्होंने लगाया था कि भाई देश को जो है, पाकिस्तान को जो है हटा लिया जाएगा, कहाँ से? ग्रे लिस्ट से, taken off the grey list, है ना, कि भाई पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से हटा लिया जाएगा, ऐसा विश्वास था पाकिस्तान की सरकार को, है ना।
देखते हैं ब्रैकेट में क्या लिखा हुआ है, monitored jurisdictions on terror financing and money laundering activities. अब देखो ये जो ग्रे लिस्ट है ना, इसका मतलब क्या होता है ये हमें बताया गया है यहाँ हाइफन से हाइफन के लिए। मॉनिटर्ड का मतलब है, मॉनिटर्ड जुरिस्डिक्शंस का मतलब है ऐसा ऐसा क्षेत्र है ना, ऐसा क्षेत्र, जुरिस्डिक्शन का मतलब हो गया क्षेत्र, ऐसा क्षेत्र जो कि निगरानी के अधीन है, है ना, ऑन टेरर फाइनेंसिंग, कि भाई आतंकवाद को किसी तरह से फाइनेंसिंग है ना, कि फाइनेंसिंग का मतलब है पैसे का प्राप्त होना, कि भाई आतंकवाद को बढ़ावा देने के लिए अगर किसी तरह की कोई फंडिंग की जा रही है ना, तो उसकी निगरानी का जो क्षेत्र है। And money laundering activities, money laundering का मतलब क्या होता है? मनी लॉन्ड्रिंग का मतलब यही होता है कि भाई काले धन को किसी तरह से सफेद बना लेना, कि भाई जो पैसा आपने गलत तरीके से कमाया है उसको लीगल बना लेना, ये आता है मनी लॉन्ड्रिंग के अंतर्गत, है ना। तो ग्रे लिस्ट में पाकिस्तान को रखा गया था, तो इसका मतलब था कि भाई पाकिस्तान के ऊपर जो है, पाकिस्तान का जो क्षेत्र है ना, उस पर निगरानी बढ़ा दी गई थी, ये देखने के लिए कि भाई पाकिस्तान में टेरर फाइनेंसिंग तो नहीं हो रही, पाकिस्तान में मनी लॉन्ड्रिंग एक्टिविटीज़ तो नहीं हो रही है ना। इसके तहत जो है ग्रे लिस्ट में पाकिस्तान को रखा गया था। तो पाकिस्तान के मंत्रिमंडल को लगा था कि भाई पाकिस्तान को जो है ग्रे लिस्ट से हटा लिया जाएगा। क्यों? Having been cleared, having been cleared का मतलब है ऐसा कर लेने के बाद, on 21 of the 27 mandated action points, कि भाई एफ ए टी एफ ने पाकिस्तान को 27 पॉइंट्स बताए थे कि भाई ये ये एक्शन आप लो, है ना। तो पाकिस्तान ने 27 एक्शंस में से 21 पूरे कर दिए थे, है ना। मैंडेटेड का मतलब है कि भाई जो एफ ए टी एफ के द्वारा निर्धारित किए गए थे, है ना। तो एफ ए टी एफ ने जो भी पॉइंट्स पाकिस्तान को बताए थे उन पॉइंट्स में से 27 पॉइंट्स में से 21 पॉइंट्स पर जो है पाकिस्तान ने एक्शन ले लिया था, यानी कि 21 बातों को पर जो है पाकिस्तान ने काम कर लिया था। तो इतना कर लेने के बाद में पाकिस्तान को ऐसा लगा था कि हाँ भाई अब तो हमें ग्रे लिस्ट से हटा लिया जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। आगे देखते हैं, Pakistan will now face international strictures. देखो यहाँ पे स्ट्रिक्चर्स का मतलब हो गया बाध्यताएं, है ना, कठोर प्रावधान, है ना, बाध्यताएं। पाकिस्तान विल नाउ फेस, अब पाकिस्तान को सामना करना पड़ेगा किस चीज का, अंतर्राष्ट्रीय एक तरीके से बाध्यताओं का, ऑन इट्स मार्केट्स, है ना, एंड ऑन इट्स एबिलिटी, है ना, कि भाई पाकिस्तान का जो बाजार है ना वो अब प्रभावित होगा, एंड ऑन इट्स एबिलिटी, और जो पाकिस्तान की एबिलिटी है, पाकिस्तान की जो क्षमता है वो भी प्रभावित होगी। क्या है पाकिस्तान की क्षमता? टू प्रोक्योर लोन्स। देखो प्रोक्योर का मतलब होता है प्राप्त करना, है ना, loans until the next F A T F plenary in February 2021। Plenary का मतलब होता है मीटिंग। तो देखो अब पाकिस्तान के लिए मुश्किल होगा कि पाकिस्तान का जो बाजार है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो पाकिस्तान का बाजार है वह प्रभावित होगा, पाकिस्तान की क्षमता प्रभावित होगी टू प्रोक्योर लोन्स, कि भाई पाकिस्तान को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर लोन्स प्राप्त करने में जो है दिक्कत आएगी। कब तक? Until the next F A T F plenary in February 2021। अब ये जो एफ ए टी एफ की अगली मीटिंग है ना, वो अगली मीटिंग होगी कब? फरवरी 2021 में उसकी मीटिंग होगी। तब तक पाकिस्तान का जो बाजार है, पाकिस्तान का जो मार्केट है, पाकिस्तान की अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो लोन प्राप्त करने की जो क्षमता है वह प्रभावित होगी।
By which time it is expected to complete the six pending issues. अब ये फरवरी 2021 में एफ ए टी एफ की नेक्स्ट मीटिंग होगी और बाय विच टाइम, और उस समय इट इज एक्सपेक्टेड, ऐसी आशा की जाती है to complete the six pending issues कि भाई पाकिस्तान जो है ये जो सिक्स पेंडिंग इशू है ना कि भाई 27 मुद्दे पाकिस्तान को बताए गए थे एफ ए टी एफ के द्वारा, जिनमें से 21 पाकिस्तान ने जो है पूरे कर दिए, तो बाकी बचे जो छः, छः पॉइंट्स हैं ना, तो ऐसी हम उम्मीद करते हैं कि भाई अगली जो मीटिंग होगी ना उस अगली मीटिंग तक पाकिस्तान इन छः पॉइंट्स पर भी एक्शन ले लेगा। आगे देखते हैं कि a bigger problem for Islamabad was that Turkey was the only other country in the 39 member FATF to push for. Push for का मतलब है यहाँ पे जोर लगाना है ना, जोर देना। To push for Pakistan to be let off. Let off का मतलब है जाने देना। देखो कि भाई ये जो एफ ए टी एफ के सदस्य हैं, 39 जो एफ ए टी एफ के सदस्य हैं, उन सदस्यों में से मात्र तुर्की ऐसा देश था जिसने इस बात के लिए जोर दिया कि भाई पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से जाने दिया जाए, यानी कि पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से हटा दिया जाए। सिर्फ एक देश ने समर्थन किया पाकिस्तान का। तो यही एडिटर कहना चाह रहा है a bigger problem for Islamabad, यहाँ इस्लामाबाद से मतलब है पाकिस्तान, कि भाई पाकिस्तान के लिए जो बड़ी समस्या थी वो ये that Turkey was the only other country, कि सिर्फ एकमात्र टर्की एक दूसरा ऐसा देश था, 39 मेंबर्स हैं एफ ए टी एफ के, उनमें से टर्की मात्र ऐसा देश था जिसने इस बात के लिए जोर दिया कि भाई पाकिस्तान को लेट ऑफ है ना, कि पाकिस्तान को जाने दिया जाए ना, यानी कि पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से हटा दिया जाए। बाय मेकिंग अ सजेशन, अब टर्की ने ये जो बात कही ना कि पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से हटा दिया जाए, तो टर्की ने साथ ही साथ एक सजेशन दिया। बाय मेकिंग अ सजेशन का मतलब है एक सजेशन देते हुए, एक सुझाव देते हुए, that the last six points be cleared by an on site visit by an F A T F team. तो टर्की ने यह कहा कि भाई जो अंतिम द लास्ट सिक्स पॉइंट कि भाई जो छह पॉइंट्स, जिन पॉइंट्स पर पाकिस्तान ने एक्शन नहीं लिया है, उन पॉकेट, उन पॉइंट्स को क्लियर किया जाए, है ना, by an on site visit. देखो ऑन साइट का मतलब होता है कोई पर्टिकुलर प्लेस, है ना, तो on site visit by the F A T F team, यानी कि एफ ए टी एफ की टीम के द्वारा पाकिस्तान में पर्टिकुलर क्षेत्र पे विजिट किया जाए और इन छह पॉइंट्स को अंजाम दिया जाए, है ना, ऐसा पॉइंट, ऐसी बात जो है टर्की ने कही और टर्की ने कहा कि भाई पाकिस्तान को अब जो है ग्रे लिस्ट से हटा दिया जाए। द प्रपोजल, तो पाकिस्तान ने ये तो टर्की ने ये जो प्रपोजल दिया, प्रपोजल यानी प्रस्ताव, कि भाई टर्की ने प्रस्ताव दिया कि बाकी जो छह पॉइंट्स बचे हैं उन छह पॉइंट्स को पूरा करने के लिए एफ ए टी एम की टीम को खुद एक्शन लेना चाहिए पाकिस्तान में जाके। इस प्रस्ताव को वाज ड्रॉप्ड, इस प्रस्ताव को मतलब बीच में ही छोड़ देना है ना, इस प्रस्ताव को जो है ध्यान नहीं दिया गया, बोलते हैं ना कॉलेज ड्रॉप्ड, तो इस ड्रॉप्ड का मतलब है कि भाई इस प्रस्ताव को जो है छोड़ दिया गया, इस प्रस्ताव पे ये जो टर्की ने जो प्रस्ताव दिया इस प्रस्ताव को नहीं माना गया, was dropped when even other international backers, यहाँ पे बैकर्स का मतलब है सपोर्ट करने वाले, है ना, इवन यहाँ तक कि अदर ट्रेडिशनल का मतलब है पारंपरिक, बैकर्स ऑफ पाकिस्तान, कि भाई अन्य यानी कि परंपरागत रूप से जो पाकिस्तान को सपोर्ट करने वाले कंट्रीज हैं उन्होंने भी टर्की के इस प्रस्ताव का समर्थन नहीं किया है ना। जैसे कि चाइना है, सऊदी अरेबिया है, मलेशिया है, ये कुछ ऐसे देश हैं जो कि लगातार है ना, लगातार हम देखते हैं कि अगर कोई भी बात होती है तो ज़्यादातर ये पाकिस्तान को सपोर्ट करते हैं। लेकिन यहाँ ये जो एफ ए टी एफ की मीटिंग हुई, इस मीटिंग में इन देशों ने भी, चाइना, सऊदी अरेबिया और मलेशिया ने भी डिड नॉट सपोर्ट इट, इन्होंने भी पाकिस्तान को सपोर्ट नहीं किया और टर्की का प्रस्ताव नहीं माना गया। क्लियरली स्पष्ट रूप से हम देखते हैं कि पाकिस्तान हैज लिटिल ऑप्शन है ना, कि पाकिस्तान के पास कोई ऑप्शन ही नहीं है, बट सिर्फ एकमात्र ऑप्शन है, but to complete its task in the next four months. To complete its task, task का मतलब है जो एक्शन आपको लेना है, जो काम आपको करना है ना, to complete its task in the next four month, कि भाई पाकिस्तान के पास सिर्फ एकमात्र ऑप्शन है कि आगे आने वाले चार महीनों में वे जो छः पॉइंट्स बचे हुए हैं उन छः पॉइंट्स पर पाकिस्तान काम करे। विच इंक्लूड, अब देखो वे जो विच इंक्लूड्स है ना, कि भाई वो क्या पॉइंट्स हैं, उनमें क्या क्या बातें हैं ना। More action against U N S C banned terrorist, U N S C United Nation Security Council है ना, कि भाई ये जो एक तरीके से संयुक्त राष्ट्र की जो सुरक्षा परिषद है उसने जिन आतंकवादियों पर बैन लगा रखा है, जिन आतंकवादियों पर प्रतिबंध लगा रखा है, उन आतंकवादियों के खिलाफ जो है और कड़े एक्शन पाकिस्तान के द्वारा लिए जाएं। एंड टेरर ग्रुप्स है ना, जिन आतंकवादी संगठन के खिलाफ संयुक्त राष्ट्र की सुरक्षा परिषद ने बैन लगा रखा है उनके खिलाफ पाकिस्तान के द्वारा कड़े एक्शन लिए जाएं। Action against charitable organisations, charitable organisation होती है धर्मार्थ संस्था है ना, कि भाई कुछ लोगों के कल्याण के लिए जो संस्थाएं होती है ना उनको बोलते हैं चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन है ना, ये नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन जो होती हैं, तो उन चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशंस के खिलाफ पाकिस्तान के द्वारा एक्शन लिए जाएं जो चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशंस बैंड अंतरा बैंड है ना, लिंक्ड टू, लिंक्ड टू का मतलब है जुड़ी हुई है, लिंक के साथ में टू प्रीपोजिशन आता है, लिंक टू मतलब है जो जुड़ी हुई है। दीज बैंड एंटाइटीज, एंटाइटीज का मतलब हो गया संस्थाएं, कि भाई कुछ अंतर्राष्ट्रीय भाई आतंकवादी संस्था है ना, बैंड का मतलब है प्रतिबंधित, कि भाई प्रतिबंधित संस्थाएं है ना, जो प्रतिबंधित संस्थाएं जिनकी हेल्प चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशंस के द्वारा की जा रही है, तो पाकिस्तान क्या करे, उनके खिलाफ भी एक्शन ले। ट्रेसिंग का मतलब है पता लगाना। फ्यूजिटिव टेररिस्ट, फ्यूजिटिव का मतलब है भगोड़े, भगोड़े का मतलब होता है कि जैसे पाकिस्तान का कोई, जैसे भारत का कोई आतंकवादी है वो भाग के पाकिस्तान में छिप गया तो क्या कहलाएगा, फ्यूजिटिव। तो ट्रेस का मतलब है पता लगाना है ना, कि भाई पाकिस्तान जो है, ये सारे पॉइंट्स बताए गए हैं पाकिस्तान को कि इन पॉइंट्स पे पाकिस्तान को काम करना है। ट्रेसिंग फ्यूजिटिव टेररिस्ट, कि भाई पाकिस्तान जो है भगोड़े आतंकवादियों का पता लगाए कि भाई उसके देश में कहीं ऐसा तो नहीं कि भगोड़े आतंकवादी छिपे हुए हैं।
एंड परस्यूइंग, परस्यूइंग का मतलब है फॉलो करना, कन्विक्शंस का मतलब है दोषी ठहराना, against them and pursuing convictions against them, कि पाकिस्तान पहले तो क्या करे, भगोड़े आतंकवादियों का पता लगाए और इसके बाद में फॉलो करे। किस चीज़ को फॉलो करे, कि उनके खिलाफ जो है दोष सिद्ध करे, है ना। कन्विक्शंस का मतलब है दोष सिद्ध करना किसी के खिलाफ, है ना, किसी को अपराधी ठहराना, एंड कन्विक्शंस अगेंस्ट देम। इसके अलावा revising the list of banned entities under the anti terrorism act, कि भाई एंटी टेररिज्म एक्ट है ना, कि भाई ये जो आतंकवाद विरोधी कानून है इसके तहत, इस, इसके तहत जो है बैंड एंटाइटीज, एंटाइटीज का मतलब हो गया संस्थाएँ, ऑर्गेनाइजेशन, बैंड का मतलब हो गया प्रतिबंधित, इसको रिवाइज किया जाए, संशोधित किया जाए कि भाई एंटी टेररिस्ट एक्ट के तहत जिन संस्थाओं पे आपने प्रतिबंध लगा रखा है इस सूची को एक बार दोबारा से रिवाइज किया जाए, है ना, देखा जाए कि भाई और कौन सी संस्था हैं जो गलत काम कर रही हैं जिनको कि हम इस लिस्ट में डाल सकते हैं ना। टू रिफ्लेक्ट, ये दर्शाने के लिए all those banned by the UNSC, कि भाई ये जो एंटी टेररिज्म एक्ट के तहत जो सूची आपने बना रखी है उस सूची में विभिन्न संगठनों को आपने जो है बैन कर रखा है, तो उस सूची को दोबारा से देखा जाए और इस ये चेक किया जाए। टू रिफ्लेक्ट का मतलब दर्शाना, all those banned by the UNSC, कि भाई संयुक्त राष्ट्र की सुरक्षा परिषद जो है उसके द्वारा जितने भी ऑर्गेनाइजेशंस को बैन किया गया है वे सारे के सारे ऑर्गेनाइजेशंस पाकिस्तान के द्वारा एंटी, एंटी टेररिज्म एक्ट के तहत बैन किए जाए ना। इस लिस्ट को दोबारा से देखा जाए और क्या किया जाए, ये सारे के सारे एक्शंस हैं जो कि पाकिस्तान को करने हैं। And cracking down, crack down का मतलब होता है कड़ी कार्रवाई करना, on other channels of terror financing. Other यहाँ पे चैनल्स का मतलब है माध्यम, कि भाई अगर आतंकवाद को, है ना, अगर आतंक को किसी भी तरह से पैसा मिलता है ना, अन्य कोई माध्यम हो सकते हैं, उनके माध्यम से अगर पैसा आतंकवाद को मिलता है, जैसे कि थ्रू नारकोटिक्स, है ना, कि भाई ये जो नशीले पदार्थ है ना, इनकी जो खरीद फरोख्त होती है, इसके अलावा स्मगलिंग होती है, तस्करी होती है, तो तस्करी के माध्यम से या फिर नशीले पदार्थों के माध्यम से आतंकवाद को जो पैसा, आतंक को जो पैसा उपलब्ध कराया जाता है, उन, उन चैनल्स को भी, उन चैनल्स के ऊपर भी, है ना, उन स्रोत के ऊपर भी पाकिस्तान को कड़ी कार्रवाई करनी चाहिए। तो ये सारे के सारे एक्शंस हैं जो कि पाकिस्तान को लेने हैं। आगे देखते हैं। For those in New Delhi watching the outcome of the FATF decision, for those in New Delhi. अब देखो ये सारी की सारी मीटिंग हुई FATF की, पाकिस्तान के खिलाफ जो निर्णय लिया गया है ना, अब इन बातों का भारत के लिए क्या अर्थ है ना। For those in New Delhi यानी कि न्यू दिल्ली में जो लोग हैं, यानी कि भारत सरकार के लिए कहा जा रहा है, वाचिंग द आउटकम, आउटकम का मतलब है नतीजा, of the FATF decision, कि भाई FATF ने पाकिस्तान के खिलाफ जो डिसीजन लिया है उस डिसीजन के क्या नतीजे होंगे, क्या परिणाम होगा, उस परिणाम को अगर भारत देख रही है ना तो उनके लिए जो है क्या बातें हैं। There are some broader dividends to consider. Broader का मतलब है विस्तृत, डिविडेंड्स का मतलब है लाभांश, टू कंसिडर का मतलब है किसी बात को ख्याल में लेना, फ्रॉम दिस प्रोसेस। तो भारत जो है काफ़ी सारी बातें हैं जो कि भारत के फ़ायदे में है, उन चीज़ों को भारत जो है कंसीडर कर सकता है, उन बातों को जो है भारत अपने ख्याल में ले सकता है। टू बिगिन विथ, है ना, शुरुआत अगर हम करें तो टू बिगिन विथ, जैसे कि क्या-क्या बातें हैं भारत के लिए, है ना, जैसे कि अगर हम शुरुआत करें तो to begin with the fact, ये तथ्य कि, द फैक्ट दैट का मतलब है यह तथ्य कि the F A T F has retained Pakistan on the grey list, यह तथ्य कि एफ ए टी एफ ने पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में बरकरार रखा है for the third time this year, इस साल तीसरी बार, यानी कि ये जो मीटिंग हुई है एफ ए टी एफ ने तीन बार अपनी घोषणाएँ की हैं और इस साल में लगातार तीनों बार एफ ए टी एफ ने पाकिस्तान को अपनी ग्रे लिस्ट में बरकरार रखा है ना। And not automatically downgraded, automatically मतलब अपने आप, डाउनग्रेड का मतलब है और कम कर देना, किसी के दर्जे को घटा देना, it to the black list, है ना, with Iran and North Korea. अब देखो ये जो ईरान है और ये जो नॉर्थ कोरिया है ना, ये एफ ए टी एफ की ब्लैक लिस्ट में शामिल है। व्हेन इट्स डेडलाइन, डेडलाइन का मतलब है समय सीमा, for action ended in September 2019। देखो क्या था, एफ ए टी एफ ने पाकिस्तान को टाइम दिया था, डेडलाइन दी थी कि भाई आप सितंबर 2019 तक इन 27 पॉइंट्स पर काम करो और हमें रिपोर्ट भेजो। अगर सितंबर 2019 तक आपने इन पॉइंट्स पे काम नहीं किया तो आपको ऑटोमेटिकली ब्लैक लिस्ट में डाल दिया जाएगा। अब एडिटोरियल कह रहा है कि भाई ये तथ्य कि पाकिस्तान को लगातार तीनों बार ग्रे लिस्ट में बनाए रखा गया है, है ना। देखो एफ ए टी एफ का ये नियम होता है कि भाई जैसे एफ ए टी एफ ने पहले क्या किसी को ग्रे लिस्ट में डाला और उसको कहा कि भाई इन पॉइंट्स पे आप काम करो, अगर वो देश उन पॉइंट्स पे काम नहीं करता है, एक्शन नहीं लेता है आतंकवाद के खिलाफ, तो उसे ऑटोमेटिकली जो है ब्लैक लिस्ट में डाल दिया जाता है। तो यह एडिटोरियल कहना चाह रहा है कि भाई पाकिस्तान को लगातार एफ ए टी एफ ने तीन बार जो है ग्रे लिस्ट में बनाए रखा, लेकिन ऑटोमेटिकली उसे ब्लैक लिस्ट में नहीं डाला, है ना, जबकि पाकिस्तान की टाइम लिमिट भी समाप्त हो गई थी सितंबर 2019 में ना। हैज इंश्योर्ड द प्रेशर, तो एफ ए टी एफ के द्वारा ये जो किया जाना है कि लगातार तीन बार उसे ग्रे लिस्ट में लगातार जो है ग्रे लिस्ट में डाला रखा गया है ना, तो इसने इस बात को सुनिश्चित किया। इंश्योर का मतलब है सुनिश्चित करना। The pressure has continued to make Pakistan, है ना, has ensured the pressure has continued, pressure has continued कि भाई पाकिस्तान पे प्रेशर जो है लगातार रहा है, to make Pakistan accountable on terror. Accountable का मतलब है जिम्मेदार, है ना, ऑन टेरर, कि भाई पाकिस्तान को आतंकवाद को लेकर जिम्मेदार ठहराया जाए, इस बात का प्रेशर लगातार पाकिस्तान पे रहा है एफ ए टी एफ के द्वारा। ये हमें इस तथ्य से पता चलता है कि पाकिस्तान को लगातार तीन बार जो है ग्रे लिस्ट में बनाए रखा गया है। आगे देखते हैं।
The Khan government has been forced, है ना, the Khan government has been forced कि भाई ये जो इमरान खान की गवर्नमेंट है हैज़ बीन फोर्स्ड, इस पर दबाव डाला गया है to make a real legislative push, कि भाई जो इमरान खान की सरकार है वह वास्तविक कानूनी सुधार करे ना, इस बात का जोर, पुश का मतलब है जोर, जोर डाला गया, to push, push to bring Pakistani anti terror laws in line with international standards, कि भाई पाकिस्तान के जो आतंकवाद विरोधी कानून हैं वे कानून इंटरनेशनल स्टैंडर्ड, कि भाई अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो आतंकवाद के कानून बने हुए हैं और पाकिस्तान में जो आतंकवाद के खिलाफ कानून बने हुए हैं वे एक रूप हो सके, है ना। To be in line with का मतलब होता है समरूप हो जाना, एक रूप हो जाना, है ना, यानी कि पाकिस्तान में आतंकवाद के खिलाफ जो कानून है उनका स्टेटस वही हो जो कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आतंकवाद के खिलाफ बने कानूनों का है। तो इसके लिए जो है पाकिस्तान पर जो है दबाव डाला गया है ना, Pakistan government has been forced to make a real legislative push, कि पाकिस्तान की सरकार क्या करे, वास्तविक कानूनी सुधार पे जोर दे और पाकिस्तान के एंटी टेरर लॉज को अंतर्राष्ट्रीय स्टैंडर्ड्स के अनुरूप बनाए। वाइल, जबकि at least for the interim, interim का मतलब है अल्पकालीन, है ना, while at least, at least यानी कम से कम, ठीक है। इस बात पाकिस्तान पे जोर तो डाला गया है कि भाई पाकिस्तान जो क्या करे कि भाई अपने कानूनों की गुणवत्ता में सुधार करे, आतंकवाद के खिलाफ जो पाकिस्तान ने कानून बना रखे हैं वे कानून इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के हों, इस बात का दबाव पाकिस्तान पे डाला गया है। साथ ही साथ जबकि at least for the interim, कम से कम अल्पकाल के लिए, कम से कम थोड़ी देर के लिए, ऑल्सो इंश्योरिंग सफिशिएंट प्रेशर, है ना, इंश्योरिंग का मतलब है सुनिश्चित करते हुए, सफिशिएंट प्रेशर का मतलब है पर्याप्त दबाव ऑन ग्रुप्स, कि भाई पाकिस्तान साथ ही साथ जो है इस बात को भी सुनिश्चित करे, किस बात को सुनिश्चित करे कि पाकिस्तान जो है पर्याप्त दबाव डाले कुछ संगठनों पर, जैसे कि such as the Lashkar Taiba and the Jaish Mohammed that target India, है ना। तो इस बात की भी कोशिश की गई है कि पाकिस्तान इस बात को भी सुनिश्चित करे कि कुछ आतंकवादी संगठन जैसे कि एल ए टी लश्कर तैयबा है या फिर जैश ए मोहम्मद है, जो कि इंडिया को निशाना बनाते हैं, इनके ऊपर भी पर्याप्त दबाव पाकिस्तान के द्वारा डाला जाए to refrain from public comments, ताकि ये जो संगठन है, है ना, एल ई टी और जे ई एम, ये जो संगठन है, रिफ्रेन के साथ में फ्रॉम प्रीपोजिशन आता है हमेशा, इस बात को बहुत अच्छी तरीके से ध्यान रखना। रिफ्रेन फ्रॉम का मतलब है बचना, ताकि ये जो आतंकवादी संगठन है ये पब्लिक कमेंट्स ना करें, है ना, कि भाई ये जो आतंकवादी संगठन है ना, ये जो मतलब धमकी भरे या अलूल जलूल पब्लिक कमेंट्स करते हैं ना, वे कमेंट्स ना करें, है ना। पाकिस्तान को इन संगठनों के ऊपर दबाव बनाना चाहिए। And publicly raising fund, raise fund का मतलब होता है पैसा जुटाना, है ना, रेज का मतलब है उठाना, जुटाना, है ना, रेजिंग फंड्स का मतलब है पब्लिकली रेजिंग फंड। और ये जो लश्कर तैयबा है और जैश ए मोहम्मद है, ये क्या करते हैं, ये सार्वजनिक रूप से लोगों से पैसा उगाते हैं, सार्वजनिक रूप से लोगों से पैसा इकट्ठा करते हैं। तो ये संगठन ऐसा न कर सकें और विभिन्न तरह के कमेंट्स न कर सकें, इसके लिए जरूरी है कि पाकिस्तान इन संगठन पर बहुत ज़्यादा दबाव डाले। मीनवाइल, मीनवाइल का मतलब होता है इसी बीच।
Pakistan support to the US led, देखो लेड का मतलब है प्रतिनिधित्व करना, कि भाई अमेरिका के द्वारा प्रतिनिधित्व किया जा रहा है किस चीज़ का, अफगान प्रोसेस, कि भाई ये जो अफगान में तालिबान से संबंधित ये जो एक तरीके से उपद्रव मचा हुआ है ना अफगानिस्तान में, तालिबान और सरकार अफगानिस्तान में, अफगानिस्तानी सरकार और तालिबान के बीच में ये जो लड़ा, लगातार लड़ाई चलती रहती है, अमेरिका की सेना भी जो है यहाँ पर है अफगानिस्तान में ना, तो अमेरिका क्या कर रहा है, धीरे धीरे अपनी सेना को हटा रहा है। इसके अलावा तालिबान के साथ जो अफगानिस्तान की सरकार है उनकी शांति हो सके है ना, इसके प्रयास किए जा रहे हैं ना, तो यही लिखा हुआ है। मीनवाइल पाकिस्तान सपोर्ट, पाकिस्तान ने इस बात का सपोर्ट किया, किस बात का सपोर्ट किया भाई, पाकिस्तान ने अफगानिस्तान में ये जो शांति की प्रक्रिया चल रही है, इस शांति की प्रक्रिया को पाकिस्तान ने सपोर्ट किया है। While meanwhile Pakistan support to the US led, कि भाई यूएस जो है इस काम को अंजाम दे रहा है, अफगान प्रोसेस, यहाँ अफगान शांति प्रक्रिया, and talks with the Taliban, कि भाई अमेरिका के द्वारा अफगानिस्तान में ये जो तालिबान के साथ बातचीत की जा रही है ना, है ना, और जिस और इस बातचीत को पाकिस्तान के द्वारा जो सपोर्ट किया जा रहा है ना, are crucial to the peace process. तो ये सारी की सारी बातें जो है महत्वपूर्ण है। क्रूशियल का मतलब महत्वपूर्ण, टू द पीस प्रोसेस, कि भाई अफगानिस्तान में ये जो शांति की जो प्रक्रिया चल रही है उस प्रक्रिया के लिए पाकिस्तान का सपोर्ट करना, अमेरिका के द्वारा उसका जो है प्रतिनिधित्व करना, तालिबान के साथ बातचीत करना, ये सारी की सारी बातें बहुत महत्वपूर्ण है। And the F A T F process has made Islamabad, F A T F process, और एफ ए टी एफ की जो प्रक्रिया है, है ना, कि भाई एफ ए टी एफ ने लगातार पाकिस्तान पे दबाव बना रखा है ना, तो उसके चलते क्या हुआ, has made Islamabad more amenable. देखो एमेनेबल का मतलब होता है जवाबदेह, है ना, जिम्मेदार, है ना, जवाबदेह, more amenable to helping Afghanistan. और एफ ए टी एफ ने पाकिस्तान पे जो लगातार दबाव डाला है उसके चलते पाकिस्तान मजबूर हुआ है कि पाकिस्तान जो है जवाबदेह बने, किस चीज़ के प्रति, हेल्पिंग अफगानिस्तान, कि भाई ये जो अफगानिस्तान को हेल्प करने की जो बात चल रही है ना, उसके प्रति पाकिस्तान और जवाबदेह बने, है ना, ये एफ ए टी एफ की प्रक्रिया से सुनिश्चित हुई है बात। आगे देखते हैं, it remains to be seen, ये देखा जाना बाकी है, if the actions it takes, कि भाई जो पाकिस्तान जो एक्शन लेता है, यानी कि पाकिस्तान जो भविष्य में एक्शन लेगा, है ना, will permanently change Pakistan course, तो क्या पाकिस्तान जो आगे एक्शन लेगा एफ ए टी एफ के नियमों के अनुसार, तो क्या विल, तो पाकिस्तान के जो एक्शन है will permanently change Pakistan course, course का मतलब है मार्ग, in supporting and sheltering cross border terror group, कि भाई कि भाई पाकिस्तान जो एक्शंस लेगा आतंकवाद के खिलाफ, तो क्या उन एक्शंस के माध्यम से पाकिस्तान का मार्ग जो है, पाकिस्तान का मार्ग जो है वो पूरी तरीके से परिवर्तित हो जाएगा। In supporting and sheltering, sheltering मतलब है किसी को आश्रय देना, सपोर्ट यानी किसी को समर्थन देना, कि भाई पाकिस्तान के द्वारा जो सपोर्ट दिया जाता है, जो आश्रय दिया जाता है क्रॉस बॉर्डर टेरर ग्रुप्स को, कि भाई बॉर्डर के पार से, सीमा पार से जो ये आतंकवादी संगठन है ना, cross border terror terror groups, कि सीमा पार आतंकवाद को जो बढ़ावा और संरक्षण पाकिस्तान के द्वारा दिया जाता है, तो क्या यह बात पूरी तरीके से परिवर्तित हो जाएगी? क्या इस तरह के कदम पाकिस्तान उठाएगा कि पूरी तरीके से ये जो क्रॉस बॉर्डर टेरर ग्रुप से ये जो है आगे आने वाले समय भविष्य में समाप्त हो जाए? आगे देखते हैं। India's eventual goal is not just in stopping attacks by this by these groups, कि भाई इंडिया का जो इवेंचुअल मतलब फाइनल गोल का मतलब है उद्देश्य, कि भाई भारत का फाइनल उद्देश्य जो है वो सिर्फ इतना नहीं है कि भाई हम जो है ये जो ग्रुप्स हैं, आतंकवादी जो संगठन है, उनके द्वारा जो हमले किए जाते हैं उन हमलों को रोक दें, सिर्फ इतना सा गोल नहीं है भारत का। बट फॉर पाकिस्तान, लेकिन पाकिस्तान के लिए ना भारत का ये गोल भी है, बट फॉर पाकिस्तान, पाकिस्तान जो है क्या करे, to fully dismantle the infrastructure of terror, है ना। इंफ्रास्ट्रक्चर का मतलब है आधारभूत संरचना, कि भाई ये जो टेरर का जो ढांचा है ना, आतंक का जो ढांचा है, उस आतंक के ढांचे को पाकिस्तान पूरी तरीके से तहस नहस कर दे। डिसमेंटल का मतलब होता है पूरी तरीके से, पूरी तरीके से नाश कर डालना, है ना, पूरी तरीके से खत्म कर देना, कि भाई ठीक है भारत का गोल इतना सा नहीं है कि ये जो आतंकवादी संगठन है ये भारत पे हमले करना बंद कर दे, नहीं, जबकि भारत का गोल है कि पाकिस्तान क्या करे, इस आतंक के ढांचे को ही पूरी तरीके से तहस नहस कर दे। इन द अंडरस्टैंडिंग, इस बात को समझते हुए, इन द अंडरस्टैंडिंग कि भाई पाकिस्तान इस बात को समझे, इस बात को समझते हुए that it is in Pakistan own interest to do so, कि ऐसा करना पाकिस्तान के खुद के हित में है। That it is in Pakistan own interest, own interest का मतलब है आपका स्वयं का हित, टू डू सो, ऐसा करने में, कि भाई भारत चाहता है, भारत का गोल है कि पाकिस्तान अपने देश के भीतर आतंक के पूरे ढांचे को ही तहस नहस कर दे, और ऐसा करना जो है पाकिस्तान के भी हित में है। ये पाकिस्तान को समझना चाहिए, है ना, ये पाकिस्तान की अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। इट इज होप्ड, है ना, कि भाई ऐसी आशा है, ऐसी आशा करते हैं, ऐसी उम्मीद है, that the prolonged F A T F, prolonged का मतलब है लंबित, है ना, जो काफी लंबे समय से पेंडिंग है, जिसको बहुत लंबा टाइम हो गया है। इट इज होप्ड कि भाई ऐसी आशा करते हैं that the prolonged F A T F process, कि भाई ये जो एफ ए टी एफ के माध्यम से जो प्रक्रिया चल रही है ना, यानी कि पाकिस्तान पे लगातार जो दबाव डाला जा रहा है, उसके माध्यम से विल इनेबल, कि भाई ये जो एफ ए टी एफ की प्रक्रिया है वो इस योग्य बनाएगी दिस रियलाइजेशन, रियलाइजेशन का मतलब है एहसास होना, महसूस करना, इन इस्लामाबाद, कि ये किस बात को हम महसूस करेंगे इस्लामाबाद में ना, इस बात को कि पाकिस्तान इस चीज़ को समझेगा कि हाँ भाई आतंकवाद जो है वह खुद पाकिस्तान के लिए भी जो है एक खतरा है, इस बात को पाकिस्तान समझेगा और पाकिस्तान इस आतंकवाद के पूरे ढांचे को विनाश करेगा, ऐसी हम उम्मीद कर सकते हैं। ये एडिटोरियल कहना चाह रहा है। It is hoped that the prolonged F A T F process will enable this realisation, कि इस बात को अगर हम रियलाइज करना चाहते हैं, इस बात को हम महसूस करना चाहते हैं, किस बात को, कि पाकिस्तान आतंक के इस कि पाकिस्तान आतंक के इंफ्रास्ट्रक्चर को ही बर्बाद कर दे, उस इंफ्रास्ट्रक्चर को ही समाप्त कर दे, तो इस बात को हम महसूस कर सकते हैं। ये एफ ए टी एफ की जो प्रक्रिया है वह हमें इस योग्य बनाएगी कि पाकिस्तान इन सारे कामों पे एक्शन ले और आतंक का ढांचा पूरी तरीके से खत्म हो।